Welcome to CA Guru ji classes dot com. ITR filing का सीजन स्टार्ट होने वाला है, मार्च एंडिंग पे है और फिर आ जाएगा ITR भरने का टाइम। सभी पर्सन्स टैक्स पे करना चाहते हैं। मार्च में आपको अपना एडवांस टैक्स भी भरना है, पर कुछ पर्सन्स को पता नहीं होता कैसे वो अपने आप ऑनलाइन घर बैठे बैठे अपना टैक्स पे कर सकते हैं। चलिए आज हम सीख रहे हैं। तो यहाँ पे हम बढ़ते हैं सबसे पहले हमारी वेबसाइट income tax dot G O V dot in. इस वेबसाइट पे यहाँ बाहर भी एक ऑप्शन है ई पे टैक्स की, या तो इसे यूज़ कर लीजिए। इसको यूज़ करेंगे तो आपको अपना पैन, अपनी डिटेल्स सभी खुद एंटर करनी पड़ेगी, ठीक है। यहाँ लॉगिन करने की नीड नहीं होती, बट आपको अपनी खुद डिटेल्स डालनी पड़ती है। मैं आपको दूसरा मोड सजेस्ट करूंगी कि यहाँ पे ऑप्शन होती है हमारी लॉगिन करने की। अपना जो आपने Income Tax पे अकाउंट बना रखा है उसको लॉगिन करें। लॉगिन करने के बाद ऑप्शन आती है, चलिए मैं आपको दिखाती हूँ। लॉगिन करने के बाद आप आइए ई फाइल में, यहाँ पे ऑप्शन है ई पे टैक्स की, इस पर क्लिक करिए। यहीं पे ऑप्शन दिख रही है न्यू पेमेंट, इस पे क्लिक करिए। इस पेज पे आपके सामने बहुत सारे taxes पे करने के ऑप्शन है। आपने Income Tax में चले जाना है, यहाँ से आप advance tax, self assessment tax भर सकते हैं। तो अभी आज मैं आपको एडवांस टैक्स भर के दिखा रही हूँ, पर आप कोई भी टैक्स भरेंगे, चाहे वो सेल्फ असेसमेंट टैक्स है, आप यहीं से भरेंगे। इस पर क्लिक करके प्रोसीड कर दें। अब आपको सिलेक्ट करना है असेसमेंट ईयर। ये बहुत केयरफुली सिलेक्ट करना है आपने, जिस फाइनेंशियल ईयर का टैक्स भर रहे हैं। जैसे मान लीजिए फाइनेंशियल ईयर तेईस चौबीस का आप एडवांस टैक्स भर रहे हैं, जो अभी इकतीस मार्च को एंड होने वाला है, उसका असेसमेंट ईयर रहेगा हमारा ट्वेंटी फोर ट्वेंटी फाइव। ये असेसमेंट ईयर आपने दो तीन बार क्रॉस चेक जरूर करना है। नीचे जैसे असेसमेंट ईयर सिलेक्ट करते हैं, नीचे हमारे पास फाइनेंशियल ईयर दिखा देता है ये। इसको आपने आराम से रीड करना है कि यस, इसी ईयर के लिए मुझे टैक्स भरना था और यही ईयर्स दिख रहे हैं। Then आपको यहाँ से टाइप ऑफ पेमेंट सिलेक्ट करना है। ये इस ईयर के लिए अभी आपके पास एडवांस टैक्स की ऑप्शन आ रही है, ठीक है, नीचे कोई और ऑप्शन नहीं आ रही। अदरवाइज यहाँ पे advance tax, self assessment tax भी आपको दिखेगा। तो जब एडवांस टैक्स भर रहे हो, एडवांस टैक्स क्लिक करना, और ITR के टाइम पर अगर भरोगे टैक्स तो सेल्फ असेसमेंट टैक्स आप सिलेक्ट कर लेना। मैं एडवांस टैक्स पे कर रही हूँ तो मैंने इस पर क्लिक कर लिया है। अब आपको यहाँ पे दिख रहा है कंटिन्यू का टैब, इस पर क्लिक कर लेना। अब यहाँ पे आपको टैक्स का ब्रेकअप देना है कि आप Income Tax भर रहे हो, सरचार्ज भर रहे हो, सेस भर रहे हो, इंटरेस्ट भर रहे हो, पेनल्टी भर रहे हो या अदर भर रहे हो, ठीक है। तो जब आपने अपने आप कैलकुलेशन करी है एडवांस टैक्स की, तो आप सारा अमाउंट यहाँ डाल सकते हो पहले कॉलम में, टैक्स वाले कॉलम में आप इसको ऐड कर दो जो भी आपका एडवांस टैक्स है, ठीक है। आपको अलग अलग इतनी बाइफर्केशन देने की नीड नहीं है, समझ ना आए तो बस सारा कुछ यहीं पर डाल दो इसी कॉलम में, ठीक है। आपको यहाँ पे अमाउंट एंटर करना है, मैं यहाँ पे अमाउंट एंटर कर लेती हूँ। उसके बाद हम क्लिक करेंगे कंटिन्यू पे। कंटिन्यू पे क्लिक करते ही आपके पास किस टाइप में पेमेंट करना चाहते हैं आप, इंटरनेट बैंकिंग से करना चाहते हैं, डेबिट कार्ड से करना चाहते हैं, बैंक में जाके करना चाहते हैं। बैंक में जाके आप दस हज़ार तक का टैक्स तो कैश में जमा करा सकते हो, दस हज़ार से ज़्यादा के लिए आपको चेक के साथ जाना पड़ता है। उसके लिए आपको चालान यहीं से जनरेट करना पड़ता है जिस भी बैंक में आपको जाके पेमेंट करनी है। Then RTGS या एनईएफटी से करना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप चाहें तो चालान जनरेट करके बैंक में जा सकते हैं और आरटीजीएस एनईएफटी भी करा सकते हैं, क्योंकि अदरवाइज तो आपकी नेट बैंकिंग से पेमेंट हो ही रही है।
देन आपके पेमेंट गेटवे भी हैं, यूपीआई, क्रेडिट कार्ड, ये भी बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं मोड्स लोग पेमेंट के लिए। तो सारी ऑप्शंस अब टैक्स के लिए अवेलेबल है, सारे बैंक्स ऑलमोस्ट यहाँ पे कवर हैं आपकी टैक्स पेमेंट के लिए। जैसे मैं जो टैक्स पे कर रही हूँ एच डी एफ सी बैंक से कर रही हूँ, तो मैं H D F C bank यहाँ पे सिलेक्ट करूँगी और मैं नेट बैंकिंग से कर रही हूँ। ठीक है, आपको जिस भी मोड से पेमेंट करनी है आप करते ही होंगे, काफ़ी ऑनलाइन पेमेंट्स करते होंगे, बिल्कुल सिमिलर ही है इसमें भी ऑनलाइन पेमेंट प्रोसेस करना। तो मैं यहाँ पे H D F C bank select कर रही हूँ, कंटिन्यू पे क्लिक कर रही हूँ क्योंकि मैं H D F C bank से एडवांस टैक्स यहाँ पे भरने वाली हूँ।
तो अब आप
अब आप देख सकते हैं जैसे आपने कंटिन्यू पे क्लिक किया, ये आपको सारी पेमेंट की डिटेल्स दिखाएगा। आपको मेक श्योर इसे एक बार गो थ्रू करना है। यहाँ पे असेसमेंट ईयर दिख रहा है 24-25, तो आपने असेसमेंट ईयर और फाइनेंशियल ईयर को क्रॉस चेक करना है। Income tax other than company, अगर आप इंडिविजुअल हैं तो ये खुद ही पिक करता है आपका major head, minor head, type of payment. यहाँ एडवांस टैक्स भर रही हूँ मैं तो एडवांस टैक्स दिख रहा है। अगर आप सेल्फ असेसमेंट टैक्स सिलेक्ट करेंगे तो वही दिखेगा, आपने इसको भी क्रॉस चेक कर लेना है, कहीं कोई और हेड आप उठा ना लो। ठीक है, देन आपका पेमेंट मोड मैंने नेट बैंकिंग सेलेक्ट किया है, H D F C bank को सिलेक्ट किया है। नीचे मेरा टैक्स का ब्रेकअप दिख रहा है, मैं यहाँ पे पाँच हज़ार रुपये की पेमेंट कर रही हूँ। नीचे टोटल आ जाएगा, आपको अब क्लिक करना है पे नाउ. पे नाउ पे क्लिक करते ही यहाँ पे कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस आ रही हैं, इनको स्क्रॉल करके आप I agree कर दें और फिर क्लिक कर दें सबमिट टू द बैंक. यहाँ पे ऑप्शन आ गया मेरे पास अपना नेट बैंकिंग लॉगिन करने के लिए, तो मैं अपनी नेट बैंकिंग से यहाँ पेमेंट कर रही हूँ। तो यहाँ मैंने अपने बैंक के थ्रू अपना लॉगिन कर लिया और यहाँ मेरे पास पेमेंट के ऑप्शन आ गई। यहाँ भी मैं अपनी सारी डिटेल्स दोबारा से क्रॉस चेक कर सकती हूँ। अब मैं क्लिक कर रही हूँ कंटिन्यू में क्लिक करती हूँ, मुझे ओटीपी एंटर करना है क्योंकि मैं नेट बैंकिंग से पेमेंट कर रही हूँ।
कंटिन्यू पे।
यहाँ आप देख सकते हैं टैक्स की पेमेंट सक्सेसफुल हो गई है। तो आपने क्या क्या स्टेप्स करे वो भी आ रहा है। ऐड किया आपने टैक्स एप्लीकेबल, ऐड किया ब्रेकअप, ऐड की पेमेंट डिटेल, सिलेक्ट करा मोड, प्रीव्यू किया एंड देन आपने पे कर दिया। देन आपका यहाँ पे चालान पेमेंट सक्सेसफुल आ गया है। You can download the challan receipt by clicking on. तो यहाँ डाउनलोड में मुझे क्लिक करना है, अपना चालान जरूर आपको सेव करना है क्योंकि ये आपकी टैक्स पेमेंट का प्रूफ है जिसे आपने अपने पास संभाल के रखना है। तो मैं डाउनलोड पे क्लिक कर रही हूँ, तो ये आपके सामने ओपन हो गया चालान। ठीक है, नाम आ रहा है, पैन आ रहा है, assessment year, financial year, major head, minor head, amount कितना भरा, सिन नंबर आ गया, मोड ऑफ पेमेंट, बैंक का नाम, बैंक का reference number, date of deposit, BSR code और चालान नंबर। ये आपको अपने ITR में ऐड करने पड़ेंगे। जब आप ITR फाइल करोगे तो आपसे बीएसआर कोड और चालान नंबर मांगा जाता है, इसीलिए आपके पास ये चालान सेव होना चाहिए। कई बार पर्सन्स को प्रॉब्लम आ जाती है कि पेमेंट करते करते पेमेंट तो हो जाती है पर चालान तक वो नहीं पहुंच पाते, तो वो भी मैं आपको बता देती हूँ कहाँ से आप अपना चालान डाउनलोड कर सकते हैं। आप अपना चालान अगर इंटरनेट बैंकिंग से पेमेंट करिए तो उसी बैंक में से भी डाउनलोड कर सकते हो और आपके Income Tax लॉगिन में भी अवेलेबल हो जाता है। बताती हूँ कहाँ पे होता है। अगर किसी भी रीजन से आपका चालान आप नहीं ले पाए थे, आप आइए यहाँ ई फाइल में, यहाँ पे जो ऑप्शन है ई पे टैक्स, इस पे क्लिक करें। यहाँ पर आप देख पाएंगे, यहीं पर मैं आपको न्यू पेमेंट में लाई थी, यहीं पे आप देख पाएंगे। इसी पेज पे ई पे टैक्स वाले पेज में ही आपको यहाँ तीन चीजें दिखेंगी। सेव ड्राफ्ट, कोई चालान आपने पूरा भरे बिना यहाँ सेव कर लिया वो आपको दिखेगा, आप फर्दर इस पर एक्शन ले सकते हैं। कोई चालान आपने जनरेट कर दिया, की हिस्ट्री आप यहाँ देख सकते हैं। तो यहाँ देखिए पेमेंट की हिस्ट्री आ गई, जो अभी अभी मैंने चालान भरा उसका सिन नंबर आ गया, बैंक रेफरेंस नंबर आ गया, असेसमेंट ईयर आ गया, advance tax type of payment आ गया।
अमाउंट आ गया, पेमेंट की डेट एंड टाइम आ गया और यहीं पर तीन डॉट दिए हैं, इन पे क्लिक करेंगे तो यहीं पे देखिए ऑप्शन आ रही है, ये आ रही है डाउनलोड करने की, कॉपी करने की, व्यू डिटेल्स करने की। तो यहाँ से भी आपका चालान निकल आएगा, आपको कोई इशू नहीं आएगा क्योंकि चालान रिक्वायर्ड होता है। ITR में आपको बीएसआर कोड, चालान नंबर सब एंटर करना पड़ता है। इस तरीके से घर बैठे बैठे ऑनलाइन आप अपने टैक्स की पेमेंट कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी है तो शेयर ज़रूर करना। ITR फाइलिंग का सीजन आ रहा है, अपनी ITR को इकतीस जुलाई तक टाइमली ज़रूर फाइल कर लेना। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर करना और आपसे मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल में सब्सक्राइब बटन दिया है, ये आपके लिए बिल्कुल फ्री है, बट इससे हमारी भी हेल्प होती है और आपकी भी होती है क्योंकि आपको लेटेस्ट अपडेट्स का पता चलता है। Now we are on the website C A Guru ji classes dot com. इस वेब पेज पर आपके लिए Tax updates का सेक्शन है जिसमें हम बहुत सारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स पोस्ट करते हैं। बहुत सारे पर्सन्स को रीडिंग की हैबिट होती है तो वो इस पेज पर जाकर इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स रीड कर सकते हैं। साथ ही इसी पेज पर हमारे कोर्सेज और कॉम्बो कोर्सेज भी एक्टिव है। हमने अपने कोर्सेज लॉन्च किए हुए हैं income tax, GST, ITR, TDS, trademark etcetera. Courses section में आप जाएंगे तो आपको दो तरह के कोर्स मिलेंगे, लाइफ टाइम एंड लिमिटेड वैलिडिटी के लिए। तो आप जिसमें भी इंटरेस्टेड हैं, कंपनी रजिस्ट्रेशन, Accounting, आप उनमें एनरोल करा सकते हैं। बहुत सारे पर्सन इनका बेनिफिट ले रहे हैं, आप भी इनमें एनरोल कीजिए अगर आप इंटरेस्टेड हैं। Thank you so much for watching. Bye bye.